हे गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल ग्यानलो काटन क्राप गाईज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग के साथ सूट का एक लेटेस्ट डिजाइन सेयर करने वाली हूँ उमीद है आपको ये डिजाइन बहुत ही पसंद आएगा और यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट सेयर अवस्या कर दिजेगा और यदि अप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट कीजिए तक इसी परकार के वीडियो हम आगे अपलोड करते रहें तो गाइज इस वीडियो में मैं केवल शूट के डिजाइन का ड्रोइंग सेयर करने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो में आपको पेंट करके भी दिखाऊंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाईज डिजाइन बनाने के लिए हमें एक थीन पेपर चाहिए जिसे ट्रेस पेपर भी कहा जाता है और एक स्केश पेन चाहिए गाईज किसी भी डिजाइन को पहले कपड़े पेना बनाए अधर्वाइज यदि कहीं मिस्टेक हो जाता है तो फिर कपड़े पे देखने में बहुत ही खराब लगता है तो पहले ट्रेस पेपर पे डिजाइन को ड्रा कर ले उसके बाद कपड़े पे बनाए तो गाईज इस वीडियो में मैंने ट्रेस पेपर से कपड़े पे डिजाइन बनाने का तरीका भी सेयर किया है तो वीडियो को अंतक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कवस्य ही कर दिजिएगा क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखता है क्योंकि अविड एक जए बनाना सिमक वा ladder बनाना क्योंकि अविऽे हैं कि वीडियो क या ये कि आप शियो इंस बिर है में में γρη और भॉक नहा है इंस थार्वाध्री करता है मामान सबस्क्όरता स्क्रावान सबंखे इंस थे झाम तॉक्च्च जहाई है प्रक्रता है इंस कंई जहाई है थार्वावाई झाल पोंगें! अच्छा उड़ता जो चौन कोईज और अभड़ता जिएर निए वे जटे सीजज़तार है पन्मों जटो टो चरो तो और चरोबता चिक्ट काई जड्या है ज़र पिसा जड़ता है जड़ता है कमाल एक एम भागता है झाल कि अपता है तो गाइस डिजाइन हमारा रेडी हो गया चलिए अब इसे कपड़े पर बनाते हैं इसके लिए हमें एक कार्बन पेपर चाहिए और एक पेन चाहिए और एक जो कपड़े में पॉलोथीन होता है मोटा वाला उसको ले लेंगे सबसे पहले डिजाइन को सेट कर लेंगे कपड़े पर जहां उतारना है इस प्रकार से और उसको हाथ से दबा देंगे ताकि डिजाइन इधर उधर नहों और नीचे कार्बन पेपर लगा देंगे इस तरीके से मेरे पास छोटा सा कार्बन पेपर था मैंने उसी से बनाया है और अंत में पॉलोथीन को सबसे उपर इस तरीके से शेट कर लेंगे इससे हमारा डिजाइन बिल्कुल सुरक्षित बच जाएगा हम जितनी बार चाहें इस्ट्रेस पेपर का यूज कर सकते हैं इस डिजाइन को उतारने के लिए तो देखिए कितना आसान है थीन पेपर से कपड़े पे डिजाइन को उतारना एक तरफ से थीन पेपर को दबाए रखेंगे ताकि ये इधर उधर न घसके और कार्बन को उपर खिसका देंगे जिधर डिजाइन छापना है इस तरीके से और पूरे डिजाइन को आसानी से कपड़े पे छाप लेंगे तो ये देखिए कितनी आसानी से ये डिजाइन बन गया अब हमारा ये डिजाइन पेंट करने के लिए रेडी है इस तरीके से हम किसी भी डिजाइन को आसानी से कपड़े पे बना सकते हैं तो कमेंट बक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको ये तरीका कैसा लगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक अवस्य कर दिजिएगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक आप हमारे वीडियो को दे कर प्रेक्टिस करते रहें क्योंकि जब तक आप प्रेक्टिस नहीं करेंगे तब तक वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं होगा चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाई